Hello students, I am PK Giri. Today students, I will teach you mensurations. Mensurations. Okay students, mensurations chapter है हमारा और आज का जो हमारा टॉपिक है स्टूडेंट्स, टॉपिक है perimeter. Perimeter. Okay students, perimeter means होता क्या है? तो पेरीमीटर मीन्स होता है students distance around the boundary. क्या होता है? Distance, distance around the boundary. Okay, okay students, यानी पेरीमीटर मीन्स बाउंड्री को सम करना होता है, ठीक है। तो पेरीमीटर यदि हमको फाइंड करना है तो सपोज स्टूडेंट्स ये फाइव सेंटीमीटर है, ये फाइव सेंटीमीटर है, ये फाइव सेंटीमीटर है, ये फाइव सेंटीमीटर है। तो अभी मैंने आपको क्या बताया कि पेरीमीटर मीन्स क्या होता है। यदि बोलेगा कि इसको, इस, इस, इसको जो है ना पेरीमीटर फाइंड करना है तो कैसे हम फाइंड करेंगे? तो पेरीमीटर मीन्स क्या होता है कि डिस्टेंस अराउंड द बाउंड्री, यानी सम करना है इसको। तो five plus five plus five plus five, okay students, इसको सम कर देंगे, यानी क्या हो गया स्टूडेंट्स, ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी सेंटीमीटर। ओके स्टूडेंट्स, अब हमको perimeter of square, perimeter of square, square का डायग्राम कैसे होता है स्टूडेंट्स, ऐसे होता है। ओके, तो perimeter of square, perimeter of square का फॉर्मूला क्या होता है स्टूडेंट्स, फोर इंटू साइड होता है। क्या होता है? Four into side. Okay students, four into side, यानी, अ, स्क्वायर का क्या होता है, चारों साइड स्टूडेंट्स इक्वल होता है। क्या होता है? चारों साइड इक्वल होता है। तो स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है students, four into side. Okay, अब rectangle, rectangle, perimeter of rectangle, तो पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल, तो रेक्टेंगल ऐसे रेक्टेंगल का डायग्राम होता है स्टूडेंट्स। तो ये एल हो गया और ये बी हो गया। तो रेक्टेंगल, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है students, two into L plus B. Okay, suppose करते हैं कि बी जो है वो सिक्स सेंटीमीटर है और एल जो है वो सेवन सेंटीमीटर है। यदि हमको बोलेगा स्टूडेंट्स कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे स्टूडेंट्स, टू इंटू एल का वैल्यू क्या है, सेवन सेंटीमीटर है और बी क्या है स्टूडेंट्स, ब्रेथ क्या है, सिक्स सेंटीमीटर है। ओके, तो क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, टू इंटू थर्टीन हो जाएगा, यानी twenty six centimetre. Okay students, अब क्या निकालना है हमको? ट्रायंगल। ओके, क्या निकालना है? इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो यानी कि ट्रायंगल स्टूडेंट्स, ट्रायंगल का डायग्राम कैसे होता है? ऐसे होता है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये ट्रायंगल है, क्या है? ये ट्रायंगल है स्टूडेंट्स, ये ट्रायंगल है, इसको इक्विलेटरल ट्रायंगल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इक्विलेटरल ट्रायंगल बोलते हैं स्टूडेंट्स। ओके, यानी इसका फॉर्मूला क्या होता है? थ्री, थ्री इंटू साइड। क्या होता है? थ्री इंटू साइड होता है। ओके स्टूडेंट्स, स्टूडेंट्स एग्जाम्पल अब बताते हैं आपको। कोई भी रैंडम ले लेते हैं, कोई भी रैंडम ले लेते हैं स्टूडेंट्स। ये, ये थ्री सेंटीमीटर है, ये टू सेंटीमीटर है, ये फाइव सेंटीमीटर है, ये फोर सेंटीमीटर है, ये थ्री सेंटीमीटर है, ये एट सेंटीमीटर है, टू सेंटीमीटर है, सिक्स सेंटीमीटर है। ओके, जो ये रैंडम गिवन है वो क्या है? रैंडम गिवन है। और स्टूडेंट्स यदि इसका बोलेगा पेरीमीटर निकालना है तो बहुत ही इजी है। आप कैसे इसका पेरीमीटर फाइंड करेंगे? तो आपको मालूम है कि पेरीमीटर मीन्स क्या होता है। पेरीमीटर मीन्स होता है डिस्टेंस अराउंड द बाउंड्री, यानी सारे को क्या करेंगे स्टूडेंट्स, जो गिवन नंबर है उसको सम कर देंगे हम। ओके, अब स्टूडेंट्स, अब स्क्वायर, स्क्वायर, ये स्क्वायर है, अब इसका एरिया हमको फाइंड करना है। Area of square, area of square, area of square, इसका फॉर्मूला क्या होता है स्टूडेंट्स? साइड इंटू साइड। कोई जैसे ये कोई प्ले ग्राउंड है और मुझे इसका जो है एरिया ऑफ स्क्वायर फाइंड करना है, मुझे इसकी एरिया, ये स्क्वायर है, इसका जो है ना एरिया मुझे फाइंड करना है, तो इसका फॉर्मूला क्या होता है? साइड इंटू साइड होता है। Okay students, area of rectangle, area of rectangle क्या होता है इसका formula students? L into B. क्या होता है? एल इंटू बी होता है। ओके स्टूडेंट्स, अब इसी, इसी फॉर्मूले के ऊपर आप स्टूडेंट्स इजी तरीके से फाइंड कर सकते हो कि कोई भी क्वेश्चंस को आप बहुत ही नॉर्मल तरीके से बना सकते हो स्टूडेंट्स। Thank you students.